आप देख रहे है धर्म शिक्षा आईए जानते है आज का राशीफल आपको आज का पंचांग और भी विस्तार जानना है तो डिस्क्रिप्शन में आज के धर्म सिक्षा पंचांग का लिंक दिया हुए आज का पंचांग विस्तार प्रोग जान सकते हैं एक अक मोरतंग गां में जान सकते हैं आज का स्भी राशीफल के वीडियो में हम पूरे बारह राशीफल की चेश्चा करेंगे साथीजर आज का सुबसमय असुबसमय दिशासू सुब्खादे, रासिफल कोन सा खादे पतात, कोन सा रंग और लखी निमर क्या रहने वाले आपके लिए तो वीडियो में हमार साथ अंतग बने रिये ठाकि आपको संपून रासिफल के जानकारी हो पाए रासिफल का वीडियो पसंदाई जानकारी अच्छी लगे दिशे लाइक करें साथ ही कमेट बॉक्स में जैसी गरें जोड लखें मैं तो आज का संपून रासिफल आपका बताना आरम करो उससे पजाईए हम सभी मिलकर एक निज़र डाले आज के गरहों की स्थिति पर क्योंकि गरहों की स्थिति पर ही पूरा का पूरा रासिफल नि मेश रासी में चंद्रमा आज पर्था मस्थान में विराजित हैं जिसके फ्रसरूप आज आपको आपके दोस्तों का सहयोग प्राप्त होगा आज कोई भी निर्णय भावगतावस ना लें ऐसे निर्णयों से आप परिशानी में पढ़ सकते हैं बेरोजगार जातकों को साथ भी मिलेगा परिवार के किनहीं दो सदस्यों के बीच मन मटाव बर सकता हैं अगर आप पूड़े परिवार के साथ कोई धार्मिक कारी करेंगे तो उसमें आपको सफलता मिलेगी आज आपको आपके सहकर्मियों का सहयोग प्राप्त होगा लेकिन ध्यान रहे वह आपक काम का केडिट भी लेने का प्रयास करेंगे आज किसी सुनी-सुनाई बातों पर आँख मूंद कर भरोसा ना करें सच्चाई को परकें तब ही आगे बढ़ें व्यापार और धन की बात करें तो व्यापारियों को आज कोई भी निरने बहुत ही सोच समझ कर लेना चाहिए किसी अचानक साय चुनोतियों का सामना आपको करना पर सकता है तो इसके लिए पहले से ही सचेत रहें अगर कहीं निवेश करने का मन बना रहें तो एक बार अनभवी लोगों की सलाह जोड़ लें करज लेने से आज आपको बिलकुल बचना चाहिए विद्यार्थी की बात करें तो आज आपका मन पढ़ाई में लगेगा आप जिस लक्ष की प्राप्ति चाहते हैं उसके लिए अच्छी योजना बना कर करी महनत करें सफलता आपको मिलेगी स्वास्थ की बात करें आज आपको अपने स्वास्थ के पर्ति सजेत रहना चाहिए जिन जातकों को हाय ये लो ब्लेड प्रेसर की सिकाइत रहती है वह आज अच्छा मह्सूस करेंगे प्रेम समन्द की बात करें तो आज आपके जीवन साथी के साथ आपकी नोग जोग भी हो सकती है बाद में सब कुछ ठीक भी हो जाएगा और विवाही जातक प्रेम समन्द में कोई भी नियारिस्था बनाने से पहले सामने वाले को जोरू परखें आज आपके प्रेम समन्द म आज 12 हुए इस्थान में विराजित हैं जिसके फ्रस्प जो जातक किराय के मकान में रहते हैं उनके मकान मालिक के साथ समन्द भी कर सकते हैं तो आपको साब्धानी आपे रखनी चाहिए आज आपको संतान के तरब से खुजी हो सकती है परिवार में साकारात्मक वातावरोनिसकन बनेगा किसी पुरानी समस्या का अंध भी हो सकता है आपके आत्मिस्वास में कमी आ सकती है साथ ही अपने वानी पे नियंतन भी रखें क्योंकि आज आपके लराई जगरे भी हो सकते है आफिस में आपके सीनियर आपको किसी काम को लेकर उकसा सकते हैं धहरी से काम ले या एक सोची संभी साजिज भी हो सकती है व्यापार और धन की बात करें तो आज आपको व्यापार में हानी का सामना करना पड़ सकता है अगर आज किसी के साथ पार्टनर्शिप पर व्यापार करते हैं तो उनके साथ मिलकर आप अपने व्यापार को लाब में ले जा सकते हैं अगर अच्छी योजना बनाएंगे और उस पर अमल भी करेंगे तो आप अपने हानी को लाब में बदल सकते हैं बात करेंगे विद्यार्थी की, विद्यार्थियों का मन चंचल रहेगा, पढ़ाई के लावा अन्य चीज़ों में समय बाद ना करें, अपने पढ़ाई पढ़ी धियान लगावें. सिख्छा के छेद्र में विद्यार्थियों को आज दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है. स जीवन साथ ही को समय दें, उनकी भावनाओं की कदर करें, इससे आपके प्रेन समंधों में मिठास उत्पन होगी, प्यार के जाहर करने के लिए भी आज के नच्छा रहने वाला है, आज के दूद या दूद से बनीवी चीने खाएंगे तापके लिए सुब रहेगा, आपके जिसके कारण आपके आत्मी स्वास में वर्धी होगी, आज आप कोई भी नया कारी करने के लिए प्रेरिद भी रहेंगे, और इस नए कारी में आपको सफलता भी मिलेगी, नए लोगों से मिलना, दोस्ती होना, संपव है, आपको आज कुछ पारिवारिक समस्या का सामना भ सकता है, लेकिन अगर आप अपनी बुद्धी का इस्तेमाल करेंगे, तो पारिवारिक समस्या सुधारने में भी आपको सफलता भ्राप्त होगी, आज आपके धैरी में कमी आ सकती है, जिसके कारण आपके बने हुए कारी भी बिगर सकते हैं, व्यापारों धन की बात करें, तो आज आप अपने बात करने की छमता और काम करने की छमता से अपने व्यापारों में विर्धी कर पाएंगे, आपकी आए में बढ़ोतरी भी होगी, जो आतक नोकरी कर रहे हैं, उनके सीनियर अधिकारी उनसे परसन न रहेंगे, आज किसी को कर्ज देने से बिल्कुल द्यार्थियों के लिए आज का दिन अच्छा रहने वाला है, आज आप अपनी पढ़ाई के लिए अनुकूल इस्तिती का अनभव करेंगे, तो ऐसी इस्तिती का लाव उठावें, ज्यादा से ज्यादा अपनी पढ़ाई पढ़ें, स्वास्तिकी बात कर आज अपने खान जिद्पन हो सकती है, लेकिन यह सब होने के बाब जूद आपके रिष्टे मधूर बने रहेंगे, जी बन साथी या अपने प्रेमी प्रेमी का के साथ समय बिताएं, इससे आपके प्रेमी समन्द अच्छे बनेंगे, आज की चांदी के बरतन में खीर खाएंगे तो आपके की प्राप्ती होगी, आप जो भी काम करते हैं, उसमें आपको प्रोच सहन मिल सकता है, आपके प्रतिदंदियों को प्रास्त करने में आपको सफलता की प्राप्ती होगी, अपने घर के कारियों में आज आप व्यास्त भी रहेंगे, भगवान के प्रति आपकी आस्था बढ लेकिन संतान के तरफ से थोड़ी चिंता आपको रह सकती है, तो अपने संतान का ध्यान रखें, आज घर में कलह का माहौल भी बन सकता है, आज आप आत्मिस्वास से भरपूर रहेंगे, परन्तु पिता के स्वास्ते से थचिंतित भी रह सकते हैं, व्यापार और धनकी बात क कारण आप मानसिक तोर पर मजबूत न जराएंगे, जिसका फाइदा आपको भी व्यापार में मिलेगा, जो जातक नोकरी कर रहें, उन्हें अपने सहकर्मियों से चुनती मिल सकती है, आज आपके खर्च भी ज़्यादा हो सकते हैं, तो अपने फिजूल खर्चों पर निय कोई पुरानी बिमारी आपको आज परिशान कर सकती है, कुछ जातकों को जोरों का दर्थ परिशान कर सकता है, तो हलका व्यायाम करना आपके लिए अतियुत्तम रहेगा, प्रेम समंधों के लिए आज के लिए अच्छा रहने वाला है, जीवन साथी के साथ आज आप समय पाएंगे, साथ ही आप यह भी जान पाएंगे कि आपका पाटनर आपसे कितना प्यार करता है, आज कि इन उरत की डाल खाएंगे, तो आपके लिए शुब रहेगा, आपके लिए आज का सुब रंग पी लारंग, लकी नमबर रहने वाला आठ, बात करेंगे अब सिंगरास सिंग रासिम चंद्रमा नौवे स्थान में विराजित है जिसके फ्लसुप आज आप अपनी बातों को समाज में अच्छे डंग से दख पाएंगे जिसके फ्लसुप आपके चाहने वालों के संख्या में विर्धी भी होगी अगर आप रादनिती से जुरे हुए हैं तो उसका भरपूर लाव भी आपको मिलेगा आपके संतान का सहयोग आपको प्राप्त होगा कोई पुराना फसा हुआ रुका हुआ काम आपका पूराज हो सकता है सरकारी कारियों से आपको लाभार मिलेगा आज आपको आपके मित्रों का सहयोग प्राप्त होगा आज आप मानसिक सा प्रतिदिन्दी आपको व्यापार में नुकसान पहुचाने की कोशिस कर सकते हैं, लेकिन व्यापार में आपके इस्थिति अच्छी फिर भी बनी रहेगी। जिन जात्कों को मकान ये गारी की तलास है, उनकी तलास पूरी हो सकती है, जो या तक नुकरी कर रहे हैं, उनके लिए भी आज की नच्छा रहने वाले हैं, ऑफिस में कोई नई जीमिदारी आपको दी जा सकती है, आपके ट्रांसफर होने की योग भी बन रहे हैं, विद्या समंध की बात का एक प्रेम समंधों को सुद्रिट बनाने के लिए आज अपने जीवन साथी के साथ समय विताएं अपने आपको उचा और अपने जीवन साथी को नीचा दिखाने की कोशिस तो भूल कर भी ना करें इससे वाद वियाद किस्ते दित्पन हो सकती है जिन और कन्या रासिम चंद्रमा आज आठवें स्थान में विराजित है जिसके फ्लसुप आज आपको परिवार जनों का साथ मिलेगा साथ ही आपके जो बड़े भाई बहन है उनका भी सहयोग प्राप्त होगा माता पिदा से कुछ आर्थिक सहयोग मिल सकता है परिवार में सुक सा का माहौल बना रहेगा जिसके फ्लसुप घर में साकरत मकता भी रहेगी लेकिन आज आपके लिए लड़ाई जहरे के योग बन रहे हैं तो आपको सबसे अच्छे समन्ध बना के रखने होंगे खास करके सगे समन्धियों से परोशियों से किनी-किनी जातकों को कोई अगर अपने पिता और धर्मगुरु की सलाह से किसी काड़ी को करेंगे तो उसमें आपको सफलता की प्राप्ति होगी व्यापार और धन की बात करें तो आज आपको व्यापार में करी चुनोतियों का सामना करना पर सकता है लेकिन इस चुनोति से घबराएं नहीं बलकि इ विच्फी इससे पैसे उधार लेने से बिलकुल बचे आज कर दीए के पैसे आप जल्दी से चुका नहीं पाएंगे जो जाद अट को नोकरी कर रहें उनके सहकर्मियों के साथ उनके समन विगर सकते हैं आज आपके सहकर्मी आपके बड़े परति दअन्दी साबित हो सकते इससे बचने के लिए अपने सीनियर के सामने अपने आपको अच्छे से प्रेजेंट करें आज आपके खर्चों में विर्धी होगी विद्यार्थियों के लिए आज के इन सामाने रहने वाला है अपने समय को बरवाद करने से बचें समय का एक एक पल महतपूर्ण है उस पल का लाब जो उठावें अभी ध्यान अपना सिर्फ और सिर्फ अपनी पढ़ाई पर ही लगावें स्वास्त की बात के तो आज आपका स्वास्त अच्छा रहने वाला है लेकिन आपको अपने स्वास्त का ध्यान रखना चाहिए तले भुने और मसाइदार खानों से दूर रहना चाहिए प्रेम समन की बात करें तो जीवन साथी से हलकी नोग जोग के बाद अच्छे संबंद भी बरेंगे आपको कोई पार्टनर भी आज मिल सकता है लेकिन पार्टनर का चुनाओ करने में आपको सभानी बरतनी चाहिए प्यार के जहार करने से भी आपको बचना चाहिए आज के इन गुर अपने खादे पतात में सामिल करेंगे आप तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग सुनहरा रंग लगी नम्मर चार रहने वाला है बात केंगे तुलारासिकी तुलारासिम चंत्रमा साथमी अस्थान में विराजित है जिसके फ्रसुब आज आप अपनी बातों को समाज में मजबूती के साथ रख पाएंगे आपके बच्चों के साथ आपका समय अच्छा भीतेगा कई माईनों में आज के नपकी चुनूतियों से भार रह सकता है आज अगर आपको जीवन का कोई भी बड़ा फैसला लेना हो तो किसी अनभावी लोग की सलाह जोड ले आज आपके मन में कोई नाकारत्मक विचार आ सकते हैं जिससे आपका कारी भी प्रभावित हो सकता है आज आपकी बोली गई बातों को आपके परती दंदियों दोरा तोर मुरोर का पेस किया जा सकता है तो कुछ भी बोलने से पहले साभवानी बड़ते हैं किनी किनी जातकों के उनके पिता के साथ समन भी गर सकते हैं आपको बरतनी चाहिए आज अगर घर में अपने बड़े कासीरवाद लेकर किसी काम के लिए निकलेंगे तो उसमें आपको सफलता मिलेगी औफिस या व्यापार में आपके सहकर्मियों के साथ आपका समय अच्छा भी देगा व्यापार औधन की बात के व्यापार के नोकरी करने को वाले जातकों के लिए आज किन अच्छा रहने वाला है ओफिस में सहकर्मियों और सीनियर के बीच आपका मान समय बढ़ेगा विद्यार्थी की बात के तो आपको आज लक्ष की प्राप्ति के लिए ज़्यादा मेहनत करना की आवज सकता है ज़्यादा मेहन जीवन साथी का सहयोग प्राप्त होगा जो रातक और विवाहित हैं उन्हें कोई नया पार्टनर भी मिल सकता है आज किन तामबे के बरतन में पानी पिएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग लाइट येलो कर लखी नमर छे रहने वाला है बात करेंगे विषचीक्रासी की, विषचीक्रासीम चंतरमाच छठे स्थान में विराजित है जिसके फ्रसुब आज आपके कारियों को यदिक्ता रहेगी, कारी छेत में परिवानी की मदुरता से बहुत सारे कारियों को लिपटा सकते हैं, अगर आप अपनी वानी पे अगर कुछ नियाकारी आरम करना चाहते हैं, तो उसमें समस्या उत्पन नो कुछ हो सकती है, मन में किसी प्रकार के चिंताएं भी रह सकती है व्यापार और धन की बात करें, तो अगर कहीं आपके पैसे बकाया हैं, तो वहां से पैसे वसोली की पूरी संभावना बन रही है पिछले गर्ज को आप चुका पाएंगे, व्यापार में अगर कुछ लंबे समय से दिक्कतें चली आ रही है, तो उसे खत्म करना अब अतियावस्यक हो गया है इससे वरना बहुत ज़्यादा हानी का सामना करना पर सकता है विद्यार्थी की बात के आज आपका मान पढ़ाई में लगेगा, लेकिन सफलता की प्राप्ति के लिए आपको और व्यादा मेहनत करने की आवज सकता है स्वास्त की बात के जिन जात्मों को जोरों का दर दिये, गठिया से समंधित समस्या रहती है उन्हें थोरे परेसानी का सामना करना पर सकता है आज आपको तनावपोर्न वाताब्रेंड में रहने की सला बिलकुल भी नहीं दी जा रही है प्रेम समंध की बात करत आज आपका पारिवारिक जीवन सुख में रहेगा, जीवन साथी को समय दें और उसे समझें इससे प्रेम समंध में नई उर्जा का संचार भी होगा लेकिन प्रेम समंध हो में सोच समझ कर ही आगे पर हैं किसी तीसरे व्यक्ति की वज़ा से आपके प्रेम समंध में दरार उत्पन ना होने दें आज किन गेहूं से बढ़ी वी चीए खाएंगे ता आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग गुलाबी रंग लकिन मर रहने वाला है तीन बात केंगे धनुवासिकी धनुवासिम चंद्रमा पांच में स्थान में विराजित है जिसके फ्रसुब आज आज आपको कई परकार के परेशानियों से मुक्ति मिल सकती है कलातमक कारियों में आपकी रूची बढ़ेगी आपके व्यक्तिति में साकारतमक बदलाव आ सकता है आज अपनी माता के साथ कुछ समय जोरू बिताएं और उनकी मन सिति को समझें तरह सकते हैं इसके लिए आपको अपने बच्चों की परहाई में रुची समझनी होगी और बच्चों को उनके रुची के अनुसार ही केरियर के लिए पेरीट करें व्यापार उ धन की बात के व्यापारियों के लिए आज किन अच्छा रहने वाला है आपके आत्मिस्वास में विर्धी होगी जिसका फायदा आपको भी व्यापार में मिलेगा आज किसी जुरोत्मिन बत्ति को धन का दान जोरू करें नोकरी करने वाली जात्कों के लिए भी आजके इन सामाने रहने वाले नोकरी में परिवर्थन का मन आपका हो सकता है कुछ जात्कों को सट्टेबाजी से लाब भी हो सकता है विद्यार्थी की बातकेट विद्यार्थियों का मन चंचल रह सकता है अपने आपको सोसल मीडिया और मौईल फोन से थोड़ दूर रखें अब आपको अपने केरियर के परती सचेद भी हो जाना चाहिए स्वास्त की बातकेत आज आपको किसी प्रकार के चिंता रह सकती है मन असांद भी रहेगा जो रहा तक पहले से विवान है उन्हें अपने स्वास्त का ज्याद ध्यान रखना चाहिए प्रेम समय की बात कित आज आप जीवन साथी को समय दे पाएंगे जीवन साथी पर किसी प्रकार का सक करने से पहले सचाई को जानने की कोशिस करें अगर आप लंबे समय से प्यार की जार की सोच रहें तो यह समय आपके लिए अच्छा सावित हो सकता है आज किन हरी सब्जियां खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुबरंग पी लारक लगी नमर चार रहेगा बात करेंगे अब मकर रासी की मकर रासी मचंदरमा चौथे अस्थान में विराजित हैं जिसके फ्रसुब आज आप किसी पर भी अपनी बाते थोपने की कोशिस ना करें आपको यहां से नुकसान हो सकता है आपके दोस्तों के साथ आपको अच्छे समन्द बना के रखने का प्रयास करना चाहिए उनसे लराई जगरे की संभाव ना पन रही है अगर सांती से काम लेंगे आप तो आपके बहुत सारे कारी बन भी सकते हैं अपने लगन और आत्मिस्वास से आप अपने कारीयों को बहतर धंग से कर पाएंगे जोह तक मीडिया से जुरे हो हैं उनके लिए आज के नच्छा रहने वाला है व्यापार और धन की बात करेंगा तो आज आपने साहस और प्राक्रम के बल पर अपने कारी छेतर में इस्तिती को सुधार सकते हैं आपका आर्थिक पक्ष मजबूत रहेगा यस और कीरती में वर्धी भी होगी आपके व्यापार में तेजी देखनी को मिलेगा अपने काम पर फोकस रहें इससे आपको फायदा भी होगा नोकरी करने वाली जातकों के अपने सीनियर अधिकारियों से मतभेत बर सकते हैं तो यहाँ पर आपको साभने निश्ची तोर पर रखनी चाहिए अपने फिजूल घर्चों पे नेंतन भी रखना चाहिए विद्यार्थी की बातकर आज विद्यार्थियों को सिक्षा के छेतर में सुभफ़लों की प्राप्ती होगी तो डटकर मेहनत करें स्वास्त की बातकर जीनजातकों को जोरों का दर्द या गठिया से समद्धित समस्य день रहती है उन्हें आज परेशानी रह सकती है आज आपका ब्रेट परसर नॉर्मल रहेगा व्यायाम करें योग करें इससे आपके स्वास्त को फायदा होगा प्रेम समन की बात के तो आज अपने जीवन साथी के साथ किसी दूसरे के वज़ा से मत्भेद उत्पन हो सकते हैं कुछ भी ऐसा सोचने से पहले बातों को गहराई से जोर जाने आज के इन मसूर की दाल खाएंगे ताप के लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब लंग हरा रंग लकी नमबर रहेगा छे बात करेंगे कुमरासिकी कुमरासिम चंद्रमा तीस स्थान में विराजित हैं जिसके फ्रसुब आज आज आपको छोटे भाई भनों का सहयोग पराप्त होगा आप किसी जोरतन दक्ति की मदद जरुखरें इससे आपको भी जीरों ने फायदा होगा आपके पिता यो उच्चे दिकारियों का सहयोग पराप्त होगा सामाजिक कारियों में आपकी रुची बढ़ेगी मन में ने ने विचार आएंगे इन विचारों को सहेज कर अपने जीवन में आगे बढ़ें स्वादिष्ट भोजन का अनन्द ठापाएंगे परिवार के साथ किसी धार्मी क्या तरह पर जाने के या धार्मी कारी करने के अवसर प्राप्त हो सकते हैं आज किसी गलतफायमी के कायन आपके और आपके प्रिये जनों के बीच लड़ाई जगरे हो सकते हैं तो यहाँ पर भी साभ़ानी आपको रखनी चाहिए व्यापार धन की बात करें तो आज आपको आपके केरियर में सफलता की प्राप्ति होगी आज आपने विरोधियों पर विजय प्राप्त कर पाएंगे आर्थिक मामलों में आपको सफलता की प्राप्ति हो सकती है परिवार के किसी व्यक्ति से आपको धनलाब भी हो सकता है जुज़ा तक नोकरिक करते हैं उनको आफिस में ऐसे लोगों से सब्धान रहना चाहिए जो उनके दोस्तों हैं लेकिन उनकी चबी विगारने की कोशिस करते रहते हैं विद्यार्थी की बात के विद्यार्थियों के लिए आज के मिलादला रहने वाला है परहाई से आपका मन भट्रक सकता है ऐसे में अपने लक्ष का ध्यान करेंगे तो आपको फायदा भी होगा स्वास्त की बात करेंगे आज आपका स्वास्त अच्छा रहने वाला है चुस्ति और फूरती का अनिभव भी करेंगे लेकिन आपको मौसमी विवारियों से सचेत भी रहना चाहिए प्रेम समध की बात करेंगे आज आप जीवन साथी के साथ समय बिताएं इससे आपको और आपके जीवन साथ ही को दोनों को अच्छा महसूस होगा आज के इंचांदी के बरतन में खीर खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुबनंग नीलारंग लकिन नमर तीन रहने वाला है बात करेंगे मीन डासी की मीन डासीम चंद्रमा दूसरे स्थान में विराजित है जिसके फ्रसुब आज आपका मन आत्मिस्वास से भरपूर रहेगा लेकिन मन में नेका रत्माग विचार भी आ सकते हैं छोटी मोटी परिसानिया आएंगी लेकिन उन परिसानियों पर विजय प्राप्त करने के कोशिश करें कुछ नए विचार आपके लिए फाइदे मन साबित हो सकते हैं आज अगर किसी की मदद करेंगते हैं तो उसका फाइदा भी आपको कहीं कहीं मीलेगा बिना जांच पर टाल किये किसी वैवसाई या कानूनी दस्तावेज पर हस्ताक्षर बिल्कुल भी ना करें इससे आप मुस्किलों में पर सकते हैं व्यापार उधन की बात करत आज आपको व्यापार में लाब होगा व्यापार में जो भी आपके प्रतिदन्दी हैं उन पर आप विजय प्राप्त कर सकते हैं जुरा तक नोकरी कर रहे हैं उनके लिए आजके न अच्छा लने वाले आपके सीनियर या बॉस आपके कारी से प्रभावित हो सकते हैं लेकिन आपको सलाह दी जाती है कि अपने बॉस के सामने खुद की पैर भी ना करें, इससे निगेटीव में जा सकते हैं। विद्यार्थी की बात केट पतियुकता परिक्षा की त्यारी करने वाली विद्यार्थी अपने दिड इच्छा सकती से लक्ष को प्राप्त कर सकते हैं तो अपने पढ़ाई पर ध्यान दें। प्रेम समन्द के बात करें अपनी बात है अपने जीवन साथी पर आज ठोपने से कलह की स्तिति उत्पन हो सकती है। अपने जीवन साथी को बड़ाबर कादिकार दें इससे आपके समन्द मधुर बने रहेंगे। आज के न्हारी सब्ज़डा खाएंगे तो आपके लिए ढ़न प्ला रहने वाले दो तो मित का असुप समय और मसं कि राही का लिए वाले अगने वाले हैं आटें स्मय कर चांदाब आधका दोड़कर न isle आपको नुकसान हो सकता है और सुब खाद्याच का गुर का चोड़ा टुकरा भी खाकर यातराम केंगे किसी नए कारी को करेंगे उसमें अपको सबतात लगेगी तो इम्हें आ ये उत्पाज का संपून रासीपल कल के संपून रासीपल के लिए जुड़े रहे हैं धरमसिक् ये मता दिन